गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया, ठीक है ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड्स ये सम नंबर लेंगे और ये लास्ट सम है ये चैप्टर का, बाकी तो कुछ है नहीं। फिर तो जो भी प्रैक्टिकल अप्रोच जो भी है वो वैसे ही एग्ज़ाम में आता नहीं था, कोरोना के रीज़न से नहीं, वैसे ही नहीं आ रहा था, और वैसे ही कोरोना के रीज़न से फिर तो वही पीछे वाला तो सब मैथमेटिकली कुछ भी रूल्स को अप्लाई नहीं किया और वो मिस्टेक्स हो रही, वो वाले सम्स तो वैसे ही नहीं आ रहे थे। तो फ्रेंड ये सम नंबर फोर जो है हमारा लास्ट सम है ये वाले चैप्टर में, यहाँ पे मैथमेटिकली तो करेक्ट बना दिया, वैसे ही एग्जाम में आएगा क्या फ्रेंड, इतने सारे अकाउंट्स के बैलेंसेस नहीं आते फ्रेंड्स। ये एग्जाम में आएगा आपका थ्री मार्क्स का ही, यानी आपको मैक्सिमम सिक्स अकाउंट्स ही आपको प्रोवाइड करेंगे वो लोग, और उसमें से आपको डेबिट बैलेंस या क्रेडिट बैलेंस है वो उस, उस हिसाब से ड्रॉ करके ट्रायल बैलेंस में ड्रॉ करें, यानी एक अकाउंट्स का आपको, यानी सिंगल अकाउंट्स का आपको हाफ मार्क मिलेगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता ये वाले चैप्टर के। अकाउंट्स में बहुत सारे चैप्टर होते हैं, सबके सबको एडजस्ट करना होता है कि मोर देन ट्वेंटी वन चैप्टर्स वैसे ही रखे हुए उन लोगों ने। वैसे तो थोड़ा इस साल तो थोड़ा डिडक्ट किए हुए ये, वैसे पर कोई चैप्टर पूरा तो निकाला ही नहीं है, सब चैप्टर्स को वैसे ही पढ़ने, एक हो सकता है एक ही चैप्टर वैसे ही निकले हुए, बाकी तो सबका सब पूरा चैप्टर हमें पढ़ने, तो फिर तो चैप्टर ज़्यादा होते हैं तो चैप्टर वाइज मार्क्स भी बहुत कम होते हैं। हाँ, देर आर सर्टन चैप्टर्स उसके मार्क्स बहुत ही ज़्यादा होते हैं, पर यहाँ पे तो ट्रायल बैलेंस में तो वैसे ही सिक्स, सिक्स अकाउंट्स ही आएंगे और सबके हाफ हाफ मार्क्स मिलेंगे आपको। डन। तो यहाँ पे क्या मैथ, मैथमेटिकली तो ये करेक्ट है, पर अकाउंटिंग एरर जो भी है ना उसको मॉडिफाई करना, तो क्या गलती हुई है, ट्रायल बैलेंस वैसे ही बना हुआ, दोनों साइड देख लो, मैथमेटिकली करेक्ट है, दोनों साइड टोटल इक्वल है, ठीक है, पर मिस्टेक्स क्या हुई है वो देख लेते हैं। अब मिस्टेक्स क्या हुई है देख लो, यहाँ पे ये है हमारे डेबिट बैलेंस, तो डेबिट बैलेंस में देख लो क्रेडिटर्स तो लायबिलिटी है, तो क्रेडिट बैलेंस होना यानी ये इस साइड होना चाहिए, तो फिर तो यहाँ से उसको वहाँ पे निकालना पड़ेगा। बिल्स पेएबल उसको भी क्रेडिट बैलेंस में लेके जाना पड़ेगा। इंटरेस्ट रिसीव्ड है, सीधी बात है ना, तो ये इंटरेस्ट रिसीव्ड है तो आपको पता होना चाहिए कि इनकम है तो क्रेडिट बैलेंस, डिस्काउंट रिसीव्ड है वो भी क्रेडिट साइड जाएगा, वो भी क्रेडिट साइड जाएगा। मशीन वो का करेक्ट है, एसेट से डेबिट तो डेबिट साइड ही है, स्टॉक भी करेक्ट है, परचेज भी करेक्ट है, वेजेस भी करेक्ट है। परचेज रिटर्न देख लो friends, purchase return, purchase always as a debit balance, purchase return always as a credit balance, तो ये गलती है यहाँ पे, ये क्रेडिट साइड जाएगा, यानी ये वाली फिगर यानी पूरे का पूरा यहाँ से यहाँ आ जाएगा, या यानी ये चारों में भी गलती है।
ठीक है। Next, commission received and discount received, वो भी दोनों के दोनों इनकम है, तो income always has a credit balance, आपको पता होना चाहिए दोनों के दोनों। यानी ये इतनी गलती थी जो हमें डेबिट से क्रेडिट साइड लेके जानी पड़ेगी। अब क्रेडिट से डेबिट साइड लाने वाली एंट्रियाँ कौन सी है, यानी कौन से अकाउंट से, तो capital always has a credit balance, तो वो तो क्रेडिट ही है, तो वो तो मिस्टेक्स वहाँ पे नहीं है। सैलरी सॉरी सैलरी एक्सपेंसेस है, तो यहाँ पे डेबिट बैलेंस होना चाहिए, यानी उस साइड जाएगी। बैंक ओवरड्राफ्ट लाइबिलिटी है तो क्रेडिट है, तो क्रेडिट लाइबिलिटी तो क्रेडिट बैलेंस ही होना चाहिए, क्रेडिट ही होगा, डन, तो उसको तो रेक्टिफाई करने की ज़रूरत नहीं है। कस्टमर डेटर्स, डेटर्स एसेट्स है, assets always as a debit balance, तो उसको सामने की ओर लेना जाना पड़ेगा। डिस्काउंट अलाउड एक्सपेंसेस है तो डेबिट बैलेंस होगा, तो सामने लेके जाना पड़ेगा उसको भी। सेल्स करेक्ट है, क्रेडिट बैलेंस ही होता है। सेल्स रिटर्न, तो सेल्स रिटर्न में गुड्स आता है तो रियल का rule debit what comes in, तो ये डेबिट साइड जाएगा। और रेंट पेड एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस और नॉमिनल का रूल डेबिट बैलेंस होगा, तो उसको भी सामने की ओर लेके जाना पड़ेगा। जैसे आपको दोनों साइड आप मिस्टेक को रेक्टिफाई कर लोगे तो आपका दोनों साइड का ट्रायल बैलेंस करेक्ट हो जाएगा। ये रहा आपका जो मैंने बोला वही, ये मॉडिफाइड है, यानी रेक्टिफिकेशन इसमें हो चुका है, यही करना है हमें, ये मॉडिफाइड। तो वो तो पता तो होना चाहिए ना कि मिस्टेक्स कहाँ है, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये चैप्टर हमारा यहीं कंप्लीट हो जाता है, और तो कुछ ये चैप्टर में हम पढ़ना ही नहीं है। वैसे इतना सारा नहीं आएगा एग्जाम में, तीन इतने सारे अकाउंट्स आते ही नहीं है। तीन मैंने रिपीट छः होंगे और सबके हाफ मार्क्स होंगे, तीन मार्क्स से ज़्यादा का नहीं आए, तीन या थ्री और फोर मार्क्स से ज़्यादा नहीं। डन, ठीक है। तो have a good day.